ब्रेक के बाद मुनाफे की तैयारी में आप सभी का फिर से स्वागत है और ब्रेक से पहले हमने टीसीएस पर आप देखें खासा चर्चा करी और टीसीएस के बाद आज की दूसरी सबसे बड़ी खबर इंडिगो, और इस पर बातचीत करने के लिए मेरे साथ मेरे सहयोगी नीरज हैं। नीरज जी, बड़ी अगर आप देखें दुविधा है, जिसका धंधा चल रहा है वो भी परेशान, जिसका नहीं चल रहा है वो भी परेशान। अब इसी स्पेस में आप देखिए जेट का क्या हाल हुआ और एक ऐसा स्टॉक इंडिगो जिसने कैलेंडर वर्ष 2019 में अपना ऑल टाइम हाई छुआ। अब प्रमोटर राकेश गंगवाल ने सेबी को चिट्ठी लिख दी है। क्या है ये पूरा मामला?
देखिए, पूरा मामला जो है कि मन में संतोष होना चाहिए और काम ठीक से करना चाहिए, ये है। अब उसमें दो प्रमोटर आपस में लड़ रहे हैं। एक प्रमोटर का आरोप है कि दूसरा प्रमोटर गलत फ़ायदा उठा रहा है, अपनी निजी कंपनियों को वो इस इंडिगो के जरिए फ़ायदा पहुंचा रहा है। दरअसल राकेश गंगवाल ने एक चिट्ठी लिखी है, दस बारह पेज की बड़ी सी चिट्ठी, और वो उन्होंने सेबी को भेजा है और आरोप लगाया है कि राहुल भाटिया जो दूसरे प्रमोटर हैं, जो <clears throat> इनकी एक कंपनी है, उसके ज़रिए वो उसमें बहुत सारे उन्होंने इंटर ग्रुप एक्सचेंजेस किए हैं। तो एक आरोप ये है। दूसरा आरोप उनका ये है कि वो अपने मनमर्जी के लोगों को रखते हैं जिससे उनको इस तरीके के काम करने में आसानी हो। महिला डायरेक्टर का भी इशू आया और कॉरपोरेट गवर्नेंस के इश्यूज लगाए हैं। तो उनका कहना है कि हमने बहुत लिबरली उनको काम करने दिया, हम एक इन्वेस्टर के तौर पे रहे जबकि मैं हम प्रमोटर थे, उसके बावजूद बहुत सारे इश्यूज अब खड़े हो रहे हैं। तो धीरे धीरे चीज़ें क्रॉप अप होती हुई हैं और अब इस स्थिति पे पहुंच गई कि दोनों प्रमोटर के बीच <clears throat> झगड़ा सेबी, प्रधानमंत्री, corporate affairs ministry, finance ministry तक पहुंच गया है और इसको बड़े पैमाने पर किया जाएगा। दोनों लोगों ने लॉ एजेंसीज भी हायर कर ली जिनके जरिए अब बातचीत होगी। तो स्थिति काफ़ी ख़राब हो चुकी है और कॉरपोरेट गवर्नेंस शब्द जैसे जुड़ता है किसी विवाद के साथ, बस वहीं पे सारा काम गड़बड़ा जाता है और इसके साथ भी ये जुड़ गया। तो इंडिगो की कहानी आज इसलिए अब सामने आ गई क्योंकि अब जिसको कहते हैं ना स्प्लिट वाइड ओपन है, अब खुल के मैदान पे लड़ाई होगी।
तो रूम बैटल है और ये देखिए अब ये सड़कों पे उतर आई है, ये अब सेबी पहुंच गई है और कहते हैं घर का भेदी लंका ढाए, तो दोनों देखिए एक दूसरे के बारे में अब बयानबाजी करेंगे और शेयर होल्डर्स की वेल्थ अब दरअसल डिस्ट्रॉय होगी साफ तौर पर। ब्रोकरेज हाउसेस क्या कह रहे हैं उसके बाद जगन्नाथम जी का भी टेक लेंगे और टेक्निकल चार्ट्स पर भी बात करेंगे, लेकिन बताइए वरुण, ब्रोकरेज हाउसेस का रिपोर्ट्स क्या कहती हैं?
देखिए सिटी की रिपोर्ट है और सिटी तो कह रहा है कि बेच दीजिए, बाहर निकल जाइए स्टॉक से, तेरह सौ रुपये के प्राइस टारगेट दे रहा है। इनका कहना है कि ये जो डिफरेंसेस है प्रमोटर्स के बीच में, ये कोई छोटा मोटा डिफरेंस नहीं है, ये काफ़ी बड़ा डिफरेंसेस है और इसका इंपैक्ट जो है वो आगे जाके काफ़ी बड़ा हो सकता है। और देखिए इसके सेटलमेंट जो है प्रमोटर्स के, इनका कहना है कि वो जल्दी नहीं होगा, उसको भी काफ़ी समय लगने वाला है और इसका सीधा इंपैक्ट आपको स्टॉक के प्राइस पे देखने मिलेगा। इसके लिए आप बेच दीजिए, तेरह सौ के प्राइस टारगेट है। और क्रेडिट स्विस की रिपोर्ट है, हालांकि ये अभी भी आउट परफॉर्मर और उन्नीस सौ के प्राइस टारगेट दे रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं ये जो इशू हुआ है, इनका कहना है कि एक बहुत बड़ा हेडविन हो सकता है स्टॉक के लिए। और देखिए मैनेजमेंट कंट्रोल यानी कि कंपनी का कंट्रोल और जो रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन है, ये दो सेंटर पॉइंट्स है इस पूरे इशू को लेके। अभी तक स्टॉक प्राइस पे कोई इंपैक्ट देखने नहीं मिला है, लेकिन जैसे जैसे ये मामला गर्माते जा रहा है, हो सकता है कि आपको स्टॉक के प्राइस पे इंपैक्ट इसका देखने मिल सकता है। लेकिन प्राइस टारगेट ये मेंटेन रख रहे हैं, शायद और यहाँ से एलिवेट हो तो ये भी प्राइस टारगेट काट देंगे।
एक बार चार्ट दिखाइएगा इसका, क्योंकि आप अगर याद करिए दस के दमदार ट्रेड्स में आशीष जी जो हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं, उन्होंने कहा था इसको आप बेचकर चलिए, इनको शायद नज़र आ रहा था पहले से ही इसका चार्ट ओवरऑल ख़राब हो रहा है। चंदन जी भी हमारे साथ कल मौजूद थे मोतीलाल ओसवाल सिक्योरिटीज़ के, वो भी कह रहे थे कि इसको बेचकर चलिए, अब यहाँ पर लगता है टॉपिंग आउट हो चुका है इस चार्ट में। विस्तार से चार्ट पर बात करेंगे, लेकिन जगन्नाथम जी ये इस बोर्डरूम बैटल को आप किस तरह से रीड कर रहे हैं? अगर किसी के पास शेयर है तो उसको कैसे इस न्यूज़ को पढ़ना चाहिए, एनालाइज करना चाहिए?
थोड़ा <clears throat> अजीब सी सिचुएशन है, क्योंकि जब आपके सबसे बड़ा कॉम्पिटिटर का बिजनेस बंद हो गया उस टाइम पे अगर आप एक तरीके से अपने बिजनेस का जितना मैक्सिमम फ़ायदा हो सके उतना कोशिश जब जारी होनी चाहिए कि ऑलरेडी IndiGo 50% मार्केट शेयर है, सो मैक्सिमम एडवांटेज तो लिया है, बट लेकिन इस टाइम पे वो जो एडवांटेज है उसको बरकरार रखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कि फेमस लाइन है रिचर्ड ब्रांसन की एयरलाइंस के बारे में कि कोई पूछा उनसे मिलेनियर कैसे बनना है, वो रिचर्ड ब्रांसन जो वर्जिन एयरलाइंस के जो मालिक है वो रिप्लाई किया, पहले आप बिलियनियर हो और एविएशन इंडस्ट्री में पहुंच जाए, देन ऑटोमेटिकली आप मिलियनेयर बन जाएंगे। आई थिंक दुनिया में बहुत सारे एग्जांपल्स है इस चीज़ के लिए, बट IndiGo हर, हर, हर बार लगता है कि एक्सेप्शन है वो जो रूल के लिए, बट लेकिन अननेसेसरी प्रमोटर के झगड़े की वजह से ऐसा ना हो कि IndiGo भी एक तरीके से उसी लाइन में आना जाए। बट इंडिया के लिए कनेक्टिविटी के लिए एक बड़ा airline, connecting airline, healthy airline जिंदा रहना बहुत ज़रूरी है। लेट्स होप कि IndiGo ये इशू थोड़ा जल्दी सेटल हो जाए, ये शेयर होल्डर्स के लिए भी और ट्रैवलर्स के लिए भी। आई थिंक ओवरऑल थोड़ा डिस्टर्बिंग डेवलपमेंट है। आई थिंक लेट्स होप यहाँ भी थोड़ा सेंसिबिलिटी विल प्रिवेल सून।
हम्म, ये जो जिस आप आई मीन कहावत का उल्लेख कर रहे थे ना जगन्नाथम, यही अभी कुछ दिनों पहले मिस्टर महिंद्रा ने भी इसकी टिप्पणी की थी अपने ट्वीट में, जब उनसे किसी ने पूछा कि आप इस एयरलाइन को खरीदेंगे नहीं खरीदेंगे। खैर इंटरग्लोब पर कल इस पर ये टिप्पणी मैं सुन रहा था दस कदम में, और इनफैक्ट इससे पहले भी आशीष ने करी थी। आशीष, एक बात है, अगर आप इंटरग्लोब के चार्ट को देखें, IndiGo के चार्ट को देखें, इसकी जो शॉक देने की टेंडेंसी है ना वो बहुत बड़ी है। ये हिस्टोरिकली 2017 में, 16 में और 18 में कर चुका है। आपको क्या लगता है, आई मीन ये शॉर्ट अगर है और आप अगर शॉर्ट गए थे तो कहां तक रखेंगे आप शॉर्ट इसमें?
देखिए वीरेंद्र, मेरे हिसाब से सबसे पहला जो अहम सपोर्ट, क्योंकि देखिए ऐसे तो शायद अगर से न्यूज़ नहीं होती तो हम कहते हैं कि 1480 के टारगेट्स हो सकते हैं, पर जिस तरह का ये न्यूज़ फ्लो नया डेवलपमेंट हुआ उसके बाद तो मुझे लगता है 1400 1420 पहला इसका एक इंपॉर्टेंट टारगेट होना चाहिए, क्योंकि एक मेजर ब्रेकडाउन कल वीकली चार्ट्स पे हुआ था, छः हफ्ते के लो को ब्रेक किया था, ट्वेंटी और फिफ्टी डे मूविंग एवरेज के नीचे गया था, तब हमने कल इसको दस बजे एक शॉर्ट ट्रेड इनिशिएट किया था। मेरे हिसाब से चौदह सौ, चौदह सौ बीस ये अहम लेवल होंगे, वहाँ पर पे एक बार कवर करना चाहिए। पर एक इंपॉर्टेंट बात है, अगर से 1400 के लेवल इस स्टॉक ने ब्रेक किए तो मुझे लगता है 1300 तक की डाउन साइड भी इसके अंदर आ सकती है। तो पहला स्टॉप 1400 होगा और 1400 के नीचे अगर से फिसला तो फिर 1300 के तक जाने का पोटेंशियल इंटरग्लोब एविएशन में जाता हुआ मुझे नजर आता है।
ठीक बात है, तो इस पर रहेगी नज़र। और क्या स्पाइस जेट को इससे फ़ायदा होगा, ये एक देखने वाली बात है। नीरज ने आज सुबह स्टॉक ट्वेंटी ट्वेंटी में इसकी बात करी थी और कैप्टन चॉइस भी दरअसल स्पाइस जेट ही था, तो एक बार मार्केट खुलने के बाद उस स्टॉक पर भी व्यू लेंगे। देखिए ये वो कंपनी है जहां पर अभी तक कोई दिक्कत नहीं है, जेट में दिक्कत है। नरेश गोयल साहब से कहा है कि आपको विदेश जाना है तो ठीक है जाइए, अट्ठारह हज़ार करोड़ रुपए लेकिन यहाँ जमा करा दीजिए। तो आप देखिए अब जेट का मामला तो अटका हुआ है ही और इंटरग्लोब में भी अब खराब संकेत है। एक बात तो पक्की है वीरू, आप देखिए जो ऊंचे वैल्यूएशन वाले शेयर हैं उसमें बजट के बाद से हर रोज़ एक्सीडेंट्स हो रहे हैं। आ, हर रोज़ एक शेयर में देखिए दबाव बनता है। कल टाइटन में हमने देखा किस तरह की गिरावट देखने को मिली, आज इंटरग्लोब तैयार है, उससे पहले बजाज फाइनेंस, हालांकि बजाज फाइनेंस कल सुधर गया मैनेजमेंट की कमेंट्री के बाद, लेकिन देखिए बड़ा एक फॉल देखने को मिल रहा है।
हम्म।
तो ऊंचे वैल्यूएशंस वाले शेयर से बाजार थोड़ा सा अब घबरा रहा है, इस पर हम विस्तार से आगे चर्चा करेंगे। लेकिन नीरज हमारे साथ जुड़े हुए, नीरज बताइए इसके अलावा और कौन सी खबरें हैं जहां पर आज असर देखने को मिलेगा?
इसके अलावा मनपसंद उस, इसके जो दूसरे ऑडिटर्स थे मेहरा गोयल एंड कंपनी, उन्होंने भी रिज़ाइन कर दिया है। यानी अब वहाँ पे और समझ लीजिए अब कितना गड़बड़ विवाद हो सकता है कि दूसरे ऑडिटर भी वहाँ से रह नहीं पा रहे हैं। आ, इसके अलावा जो टीवी और फ्रिज बनाने वाली कंपनियां हैं, खासतौर पे एसी बनाने वाली कंपनियां, Voltas, Blue Star, Dixon, Amber, इस पर नज़र रखिएगा क्योंकि खबरें ये निकल के आ रही हैं शायद इस पर जो इम्पोर्ट ड्यूटी लगाई गई थी उसको वापस लिया जा सकता है। सरकार के ऊपर काफ़ी दबाव है मैन्युफैक्चरर के ऊपर से, तो शायद इस पर ऐलान हो सकता है। और आज दिन के दौरान वित्त मंत्री जी कई सारे चीज़ों का जवाब देंगे पार्लियामेंट में बजट से संबंधित, तो उसमें नज़र रखनी चाहिए। खबरें छपी इसलिए इन स्टॉक्स पे हो सकता है। भारत और अमेरिका के बीच व्यापार संबंधों में और सख्ती देखने को मिल रही। ट्रंप साहब ने एक ट्वीट करके कहा है कि भारत ने जो ड्यूटी लगाई वो स्वीकार्य नहीं है। और ये इस संदर्भ में देखिए कि उनकी बातचीत होने वाली है दोनों देशों की औपचारिक कि ड्यूटी को कैसे सेटल किया जाएगा, तो उस संदर्भ में एल्यूमिनियम कंपनियां आपके रडार पर चाहिए क्योंकि भारत से एल्यूमिनियम का काफ़ी ज़्यादा एक्सपोर्ट यूएस को होता है, तो वहाँ हो सकता है अगर बात नहीं बनती तो कोई सख्ती की जा सकती है। एस एच केलकर जिनका बाईबैक जो है मंडे को ओपन हो रहा है और 26 जुलाई को बंद होगा। आ, ये खबर इसलिए आज से भी इम्पोर्टेंट है कि बाईबैक पे टैक्स लगा दिया है सरकार ने इस बजट से, तो वो इम्पोर्टेंट होगा। के आर बी एल है, इकरा ने इनको डाउनग्रेड किया है, डबल ए से डबल ए माइनस इनको रेटिंग कर दी है, तो ये एक दिक्कत है। अदानी पोर्ट का इंपॉर्टेंट है, शुक्रवार को बोर्ड बैठक है और करीब 70 करोड़ डॉलर जुटाने की तैयारी है और ये डॉलर बॉन्ड होंगे, डॉलर के डिनोमिनेशन में बॉन्ड होंगे। ये इसलिए जुटा रहे हैं क्योंकि जुलाई 2020 में कई सारी मैच्योरिटी होने वाली है, तो उसको रिफाइनेंस करना है, तो इस लिहाज से स्टॉक पे भी नजर रहनी चाहिए।
जी हाँ, तो आज अगर आप देखें दो हेमंत निराशाजनक स्टोरी और जुड़ गई, इंटरग्लोब और मनपसंद। अच्छा हेमंत, मैं कल मुनाफे की तैयारी ना यहाँ से उठने के बाद जब सुन रहा था, मैं बीते एक साल से आपके साथ ये कार्यक्रम कर रहा हूँ, जितनी नेगेटिव खबरों के बीच में मैंने आपको कल पाया ना, उतना यकीन मानिए बीते एक साल में नहीं पाया।
जी।
ये खबर नेगेटिव, ये खबर नेगेटिव, ये खबर नेगेटिव। अच्छा हेमंत, नेगेटिव का जब बात आई ना तो येस बैंक की बात ना हो, ये ऐसा कैसे हो सकता है?
ठीक कह रहे हैं।
और कल आप देखिए दो तीन दिन के पुल बैक के बाद ये फिर अपने उसी ढर्रे पे आ गया जिस पे ये कायम रहता है। अच्छा, इस पे कुछ हाउस व्यूज हैं, जरा उसको समझने की कोशिश करते हैं। वरुण, फिलहाल येस बैंक पे कुछ जो हाउस व्यूज हैं वो टारगेट्स क्या दे रहे हैं और आउटलुक क्या दे रहे हैं?
डेफिनेटली देखिए, और एक ब्रोकरेज हाउस की आंख खुल गई है येस बैंक पे, और मुझे याद है हेमंत लगातार कहते थे सौ के नीचे आएगा, उसके बाद यूबीएस ने इसके नीचे सौ के नीचे के टारगेट दिए, अब जेफरीज भी दे रहा है। इन्होंने अंडर परफॉर्मर की रेटिंग दी है, प्राइस टारगेट 155 से काट के 80 रुपए का कर दिया है। इनका कहना है कि जो नॉन इन्वेस्टमेंट ग्रेड बुक है ना, वो इस कंपनी की लगातार बढ़ते जा रही है, वो काफ़ी ज़्यादा है। ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है इस कंपनी के साथ, और जो कैपिटल रेजिंग प्लान्स है उसके ऊपर कहीं ना कहीं इनको शक है। और इसके लिए देखिए ये अपने ईपीएस एस्टिमेट को काट रहे हैं, और काटा तो भी कितना, एफ वाई ट्वेंटी के ईपीएस एस्टिमेट में 82% की कटौती की है, 21 में 24% और 22 में 22%, और अपने बुक वैल्यू एस्टिमेट में 30% से 20% और 15% एफ वाई ट्वेंटी से 22 की कटौती की है। तो अपने अर्निंग्स एस्टिमेट।